गुजरात विधानसभा चुनाव के पहले चरण में दो दिन का समय बाकी है। चुनाव प्रचार के अंतिम दौर में सभी राजनीतिक दलों ने पूरी ताकत झोंक दी है। सियासी दलों के दिग्गज नेताओं ने चुनाव प्रचार के लिए गुजरात में डेरा डाला हुआ है। गुजरात चुनाव के पहले चरण का चुनाव प्रचार उनतीस नवंबर को थम जाएगा। भारत जोड़ो यात्रा पर निकले कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने पिछले हफ्ते ही गुजरात चुनाव में पार्टी के लिए प्रचार की कमान संभाली थी। राहुल ने इक्कीस नवंबर को गुजरात के सूरत और राजकोट में पार्टी के लिए चुनाव प्रचार भी किया था। इसी के साथ इस बात की भी चर्चा तेज हो गई कि राहुल गांधी ने कहीं गुजरात आने में देरी तो नहीं कर दी। एक तरफ सत्तारूढ़ बीजेपी के कई दिग्गज नेताओं से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद गुजरात में लगातार ताबड़तोड़ चुनावी रैलियां कर रहे हैं। आज भी पीएम मोदी सौराष्ट्र में चार जनसभाओं को संबोधित करेंगे। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सी एम महीनों से गुजरात की जनता के बीच जाकर उनसे आपके पक्ष में वोट करने के लिए कह रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि राहुल गांधी ने कहीं गुजरात आने में देरी तो नहीं कर दी। गुजरात में राहुल के चुनाव प्रचार करने से कांग्रेस को फायदा पहुंचेगा? इन तमाम सवालों को लेकर सी वोटर ने एबीपी न्यूज के लिए साप्ताहिक सर्वे किया। गुजरात चुनाव से पहले जनता का मूड जानने के लिए एबीपी के लिए सी वोटर ने वीकली सर्वे किया है। ये आखिरी साप्ताहिक सर्वे है क्योंकि एक दिसंबर को गुजरात में पहले चरण के लिए वोटिंग होगी। गुजरात में पहले चरण में सौराष्ट्र की चौवन और दक्षिण गुजरात की पैंतीस सीटों पर मतदान होगा। वहीं पहले चरण की वोटिंग से पहले उनतीस नवंबर को चुनाव प्रचार थम जाएगा। इस सर्वे में एक हजार आठ सौ उन्यासी लोगों की राय ली गई है। सर्वे बुधवार से शुक्रवार तक किया गया है। सर्वे में सवाल पूछा गया कि क्या राहुल गांधी के चुनाव प्रचार करने से गुजरात में कांग्रेस को इसका फायदा मिलेगा। इस सवाल के बेहद हैरान करने वाले रिजल्ट सामने आए हैं। गुजरात के इकतालीस फीसदी लोगों को लगता है कि राहुल गांधी के चुनाव प्रचार करने से कांग्रेस को फायदा होगा, जबकि उनसठ फीसदी लोगों का मानना है कि राहुल गांधी के प्रचार करने से गुजरात में कांग्रेस को कोई फायदा नहीं मिलने वाला है। सर्वे के आंकड़े इस ओर इशारा करते हैं कि राहुल गांधी ने गुजरात चुनाव में प्रचार करने में शायद देरी कर दी है।